नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे प्रदेश में ट्रेनों को लेकर। बिहार में रेलवे इन दिनों यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखकर कई तरह के कार्य कर रहा है, जिससे कि यात्रियों को सुविधा मिल सके। लेकिन आज हम जिस खबर के बारे में आपको बताने वाले हैं उससे यात्रियों के चेहरे पर खुशी आ जाएगी। बता दें कि रेलवे ने Kiul-Gaya रेलखंड में तीन ट्रेनों को चलाने की हरी झंडी दे दी है। इन ट्रेनों की शुरुआत तीन अगस्त से हो रही है। बता दें कि ये ट्रेनें कोरोना काल के दौरान बंद कर दी गई थी, जिसे अब एक बार फिर से पटरी पर दौड़ाया जा रहा है। बता दें कि जिन ट्रेनों की शुरुआत हो रही है उसमें स्पेशल पैसेंजर ट्रेनें की शुरुआत की जाने की बात कही जा रही है। Danapur Railway की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया गया है कि आज से शुरू होने वाली इन ट्रेनों की संख्या है zero double three eight six, जो कि गया से खुलकर झाझा तक जाएगी। वहीं दूसरी ट्रेन है जिसकी गाड़ी संख्या है zero double three eight nine और zero double three nine four passenger special train है, जो कि किउल से प्रतिदिन चलेगी। इन ट्रेनों को लेकर यह भी बताया गया है कि गया किउल ट्रेनों की शुरुआत होने के बाद से अब जो है मेन लाइन में ट्रेनों को पकड़ने में यात्रियों को ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इन ट्रेनों की शुरुआत को लेकर यात्रियों का कहना है कि अगर झाझा तक जाने वाली ट्रेन की दूरी विस्तार कर आसनसोल तक कर दिया जाता तो देवघर से पश्चिम बंगाल जाना आसान हो जाता। हालांकि लोगों ने कहा है कि इन ट्रेनों की शुरुआत होने से लोगों को राहत जरूर मिलेगी, लेकिन यात्रियों की एक दूसरी मांग यह भी है कि शेखपुरा रेलवे स्टेशन अब जंक्शन हो गया है। इसके बाद भी कई ऐसी ट्रेनें हैं जो कि यहाँ पर नहीं रुकती है। ऐसे में यात्रियों को ट्रेन पकड़ने के लिए उनसे दूर स्टेशन पर जाना पड़ता है। लोगों की मांग है कि शेखपुरा जंक्शन पर आने वाले ट्रेनों का ठहराव हो ताकि यात्रियों को कम परेशानी का सामना करना पड़े। गाड़ी संख्या zero double three eight five Gaya Jhajha passenger special train का परिचालन किया गया। झाझा से तीन अगस्त से शुरू हो रही यह ट्रेन। वहीं गाड़ी संख्या zero double three eight six Gaya Jhajha Gaya passenger special train तीन अगस्त से प्रतिदिन गया से सुबह पाँच बजकर पाँच मिनट पर खुलेगी और झाझा से ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर वह पहुंच जाएगी। वापसी में यही train zero double three eight five Jhajha Gaya passenger special train तीन अगस्त से प्रतिदिन झाझा से दोपहर के दो बजकर पंद्रह मिनट पर खुलेगी और यह ट्रेन जो है रात में आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर गया पहुंचेगी। गाड़ी संख्या zero double three nine zero Kiul Gaya Kiul passenger special train, यह ट्रेन किउल व गया से चार अगस्त से दोबारा बहाल कर दिया गया है। वहीं गाड़ी संख्या zero double three eight nine Gaya Kiul Gaya special train चार अगस्त से रोज किउल से सुबह चार बजकर तीस मिनट पर खुलेगी और सुबह में नौ बजकर तीस मिनट पर गया पहुंच जाएगी। वहीं यही गाड़ी zero double three nine zero Kiul Gaya passenger चार अगस्त से रोज गया से दस बजकर चालीस मिनट पर खुलेगी और शाम को चार बजकर पचपन मिनट पर किउल पहुंच जाएगी।
गाड़ी संख्या zero double three nine three Gaya Kiul Gaya passenger special train जो कि गया से खुलकर उसकी शुरुआत तीन अगस्त से हो गई है, जब जबकि किऊल से खुलने वाली उसकी शुरुआत जो है चार अगस्त से होगी। बता दें कि गाड़ी संख्या zero double three nine four Gaya Kiul passenger train तीन अगस्त की रात को ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर खुलेगी और सुबह में दो बजकर चालीस मिनट पर किऊल पहुंचेगी। वापसी में यही train zero double three nine three बनकर किऊल से खुलेगी और यह ट्रेन शाम में छः बजे किऊल से खुलेगी और रात में ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर गया पहुँचेगी। इन तीनों पैसेंजर ट्रेनों की शुरुआत होने के बाद से यात्रियों के चेहरे पर खुशी साफ तौर पर देखा जा सकता है। इसके साथ साथ यह भी कहा जा रहा है कि शेखपुरा से दनियामा होते हुए पटना तक की नई रेल लाइन परियोजना पर कार्य चल रहा है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि शेखपुरा से पटना आना अब आसान हो जाएगा। साथ ही साथ शेखपुरा रेलवे स्टेशन पर लंबी दूरी की ट्रेनों को रोकने की भी मांग यात्रियों की तरफ से की जा रही है, ताकि उन्हें जो है ज़्यादा परेशानी का सामना न करना पड़े। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।